असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज हमारा टॉपिक है सोर्सिस ओफ करंट ठीक है इसे पिछले लेक्चर्स में हम करंट के बारे में पढ़ चुके हैं कि करंट जो है वो चार्जिस का फ्लो है किसी भी सर्टन एरिया में एक स्पैसिफिक टाइम में जितने चार्जिस जो है वो फ्लो करते हैं वो जो है वो करंट कहलाता है ठीक है यहां पर हम करंट के सोर्स के बारे में पढ़ेंगे कि करंट को मेंटेन रखने के लिए क्या चीज जो है वो जरूरी है या करंट को मेंटेन कैसे रखा जा सकता है ठीक है इसके लिए हम एक एक्जेंपल जो है वो डि तो क्रेंट कर देंगे takingаете कि तो अब पर यह देखें कि約़ सेवे जब दोनों कंड़क्टर का है potential है वो सेम हो जाएगा ठीक है तो क्या होगा कि क्रण्ट जो है वो स्टॉप कर जाएगा क्यूंकि अब क्रण्ट को मजीद उसका जो potential difference है वो maintain नहीं है वो potential difference उनके दरम्यान रहा ही नहीं है तो इसलिए charges जो है वो flow नहीं कर सकते ठीक है इसी तरह से अगर यहां पे हम कोई ऐसा source provide कर दें जो इन conductors के दरम्यान यह जो positive यानि higher potential और negative यानि lower potential को बरकरार रखे तो charges जो है वो हमेशा positive से negative की तरफ जो है वो flow करते रहेंगे अगर कोई हम source provide नहीं करेंगे तो एक specific time के बाद क्या होगा कि charges का flow जो है वो stop कर जाएगा और current जो है वो बहना बंद हो जाएगा ठीक है तो यहां पे हम जो conductor की बात करते हैं वो ही conductor जिसको हमने पहले भी जो है वो हम discuss कर चुके हैं कि हमारे पास metallic conductor है जिसमें जो free charge carriers है वो electron है हम उसको एक जो potential difference जैनि battery जो है उसके साथ connect कर देते हैं यह battery का positive terminal है यह battery का negative terminal है positive terminal को जो है वो higher potential और negative terminal को lower potential कहते हैं तो अब क्या होगा कि जो है current जो है वो flow करना start हो जाएगा और current की direction जो है वो जैसे मैंने पहले भी आपको पढ़ाया था बताया था कि positive से negative की तरफ होती है यह जो positive charge carriers है हम actually उनका जो flow है वो consider करते हैं कि वो current की direction है ठीक है तो ज़रा इसको समझने के लिए कि यह वाला जो है वो higher potential है यह वाला ज positive charge carriers की बात करते है कि क्यूंके यहां पर हमने current की direction के according बात करनी है actually electron flow करते है ठीक है लेकिन यहां पर क्यूंकर की direction positive से negative की तरफ हम लेते है conventional current की direction तो हम उन्हीं की बात करेंगे for example positive current जो है वो यहां पे अगर है हम कहते हैं जिफ लो करना start करते हैं ठीक है तो higher potential से lower potential की खीक है और यहां पे क्योंक्तो है नेगटिव टर्मिनल है तो उस्की तरफ एक्ट्रेक्ट हो जाते हैं और बैटरी के ल सिखेंश को बैटरी एनरजी पिर्वाइड करती है और यहां आज जो है वो अपनी लूज करते हैं नेगिटिव की तरफ आते हैं फिर बैटरी पे पहुंचते हैं फिर बैटरी उनको चार्ज करती है मतलब बैटरी उनको एनर्जी देती है और फिर जो है वो इसी दरह से वो चलते रहते हैं यहां पे यह वाला जो कंड़क्टर है यह हमने जो हें वो 該ंड करवाती है besंड़ नोनों का नडैंड का पॉटेंशल यहाई यही यह भी हाई है तो आप यह देखें कि ची से फिर फिर भी मूव करेंगे फिर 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 जु कि निक करेंगे बैटरी उनको energy इसे और से ऑपरी से रहते हैं और वह सुनके से पूंचने and पूह से और यहकं है फिर पॉच्छी सब्कें मेंटेइंध आगे… जो है वो flow करना जो है वो बांद कर जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि बैटरी हमारे पास source of energy है कौन सी energy electrical energy ठीक है तो यहां पे battery यहां पे source of current भी है यानि कि battery जो है वो उसने क्या किया हुआ है एक constant potential difference को maintain किया हुआ है ठीक है तो इसका मतलब यह है कि source of current क्या हुआ क्या हुआ क्या डिवाइस डैट मेंटें दा constant potential difference जिसकी वजह से current जो है वो move यानि flow करता है charges जो है वो move करते रहते हैं और battery उनको energy electric energy जो है वो प्रवाइड करती रहती है ठीक है अब यह देखें कि अगर battery energy जो है वो प्रवाइड करती है तो इसका मतलब है यह कोई और energy होगी जिसको electrical energy में यो टलाइज कर रही होगी यानि कोई और source होगा जो battery को energy जो है वो दे रहा होगा क्योंके इनर्जी जो है वह ना तो क्रियेट की जा सकती है और नहीं जो है वो डिस्ट्राृई की जा सकती है बलके ट्रांसफर में जो है वह होती एक फॉर्म ने बे pratic इनरजी इनरजी इने इन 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 जवी बैटरी जो है कोई भी ऐसा है जो कर गाज नहीं ऐसे रहिता है sukrつ हमारे पास सेल ठीक है यह आम आपने लाइफ में भी सेल जो है वो देखे होंगे तो सेल की जो है वो दो टाइपस है एक है प्राइमरी और एक है सेकंडरी प्राइमरी सेल वो होते हैं जिनको हम एक दफार सोर्स के लिए एस सोर्स कर लेते हैं उसके बाद हम उसको बस फैंक द जो है वो हासल कर लेते हैं ठीक है सेल में जो है वो कौन सा प्रोसेस होता है यानि कौन सा इनर्जी को अलेक्टिकल इनर्जी में कनवर्ट किया जाता है सेल में एक्चुली केमिकल इनर्जी को अलेक्टिकल इनर्जी में जो है वो कनवर्ट किया जाता है हम यह process जो है वो आगे पढ़ेंगे भी जिसको electrolysis का process जो है वो कहा जाता है chemical energy को electrical energy में convert करता है उसके बाद second यहां पर हमारे पास source है electrical generators ठीक है यह जो electrical generator है आपने देखा होगा कि हम जब घरों में हम generator जो है वो चलाते हैं तो वहां से भी हमें जो है वो हम electricity जो है वो हासल करत होता है यहां पर हम उसको detail में तो नहीं पढ़ेंगे लेकिन एक्चली वहां पर हमारे पास जो एक process है जैसे यह जो है वो दो magnet के दरम्यान जो है वो एक ऐसे कौाइल होती है जिसको जो है वो रोटेट करवाया जाता है इस कौाइल को जो है वो mechanical रोटेट करवाया जाता है और रोटेट करने की वज़ा से जो है वो इस कौाइल में जो है जो है वो जनरेट होता है ठीक है यह कलाइदा process है आगे हम मजीद जो हमारे lectures होंगे हम उसमें देखेंगे details से तो क्या होगा कि mechanical यनि इसको रोटेट करवाया जाता है तो यह क्या करता है यह convert करता है mechanical energy को electrical energy म ठीक है उसके बाद हमारे पास आजाता है thermo couple थर्मो कपल में therm का मतलब जो हीट से है और couple का मतलब जो है वो दो टाइप्स की यह दो जो material होते है हमारे पास उसकी जो हमारे पास wires जो होती है फॉर एक वायर है इसको आप A कहले और यह जो है वो इसके साथ हमारे पास दूसर पास ओर छलीगार होती है तो यहां पश्oqu आही हम कोई बी जो है वह सोर्स आज हो मतलब लगा देते हैं उसके साथ और बाद यहां पे इसका यह वाली जई हो किसी täll है उसकी बनी ही होती है यह जो हो किसी दूसरी होस्ता पपडिएंचु यह वाला जो हुमारा सरक्ट है यह वाला हमाना थर्मोक्पल है य Iron अरफ दूसरी यह ढर्र और दूसरी तो नों ढर्रोषटा की होती है और और गोवह में का ठीडिल्त है वह जो तो ठीडिनध्र डिफरेंस में होता है यहां पर हीट इनरजी नहां उसको यूटलाइज करके– अलेक्टिकल इनरजी यह नहीं पैदा की ज만ल 치ाती है उसके बाद हमाएहाब पाद स्सक्राइधке इस पास बस्क्राइध ह法 होनल कर दो हें फोप्रोम हम इनरजी होनल सकता है ठीक है हम इस source को मुक्तित तरीकों से जो है वो इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है हम devices बनाते हैं जिनको solar panel कहा जाता है वो solar panel जो है वो direct sun की जो light होती है उसमें रख दिये जाते हैं वो sun की light को absorb करते हैं, energy को absorb करते हैं और आगे जो है वो फिर मजीद उनके अंदर जो है वो उस panel में circuit वगएरा होती है और वो उन circuit में जो है वो electricity जो है वो फिर प्यादा होती है तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो current जो है उसके लिए कि source क्या हुआ solar यानिके जो हमारा solar यानिके हमारा sun है वो ठीक है तो ये क्या करता है convert solar energy to electrical energy ठीक है तो ये कुछ main sources हैं जिसकी वज़ा से जो current जो है वो यानि पैदा किया जो जा सकता है